नमस्कार दोस्तो और आप लोग मुझे बहुत बोलते हैं कि मैं lie detection के बारे में और narco analysis के बारे में बताऊं तो मैं आपके सामने लेकर आगया हूँ आपको दोलती जानकर देने के लिए जिससे आपके कुछ fundamental से वो clear हो जाए और आपके जितनी भी queries है वो आप comment box में लिख सकत करते ही मैं उन queries को भी दूर करने की कोशिश करूँगा चली आगे बढ़ते हैं तो हम जैसे कि जानते हैं कि हम दो चीज के बारे हम बात करने जा रहे हैं lie detection जिसको हम polygraph भी कहते हैं और narco analysis जिसे हम truth serum भी कहते हैं ठीक है न तो इन दो चीज़ों के तो चली पहले बात करते ह है अब जैसे कि यहां पर lie detection का तो मतलब जाते हैं जूट को पगरना ठीक है मैं हिंदिय बोल रहा हूं जो इंग्लिश वाले हैं वो इंग्लिश में पढ़के समझ सकते हैं इसे और lie detection माने जूट को पगरना पॉली माने बहुत सारे graph माने picturization तो बहुत सारे graph बन जाते हैं कि स्टीच के यह हम देखते हैं तो यह वो टेस्ट है जो कि हमारे psychophysiological changes मतलब जब हम कुछ सोचते हैं उसकी वयसे हमारे अंदर कुछ physiological changes आते हैं हमारे mind की वयसे हमारी सोच की वयसे हमारे thought process की वयसे जो हमारे physiological changes आते हैं अभी जैसे अगर आपको कोई कोई खत्रा सामने आ जाता है तो आपकी thought process की वयसे physiological changes आपकी heartbeat बढ़ जाएगी आपको पसीन आने लगेगा आपको छट पटा रोने लगेगी तो यह कहते हैं psychophysiological changes ठीक है ना कोई physiological बीमारी नहीं होती है पर psychologically वो changes को exaggerate करती है बनाती है देकि बहुत मुश्कल होता है में लिए थोड़ा स होता है तो जब यह तब होता है जब interrogation हो रहा होता है किसी suspect का या accused का ठीक है तो उस समय यह होता है इसके बाद इस instrument में क्या होता है कि बहुत सारे recorders होते हैं जो हमारी physiological changes को जैसे कि मैंने बता है physiological changes में हमारे आ गया heart rate, blood pressure, rate of respiration हमारी सांसे तेज चलने लगती है जब हम जूट बोलते है ठीक है ना तो उन सांसों का rate of respiration क्या होता है कि particular एक minute में कितने बार आम तोर पर बंदा सांस ले नॉर्मल चीज पर देखा जाता है जहां normal rate हमारा क्या है सबका normal rate अलग-अलग हो सकता है पर vary करता है जो लोग meditate करते हैं जो लोग प्रानायाम करते हैं उनका थोड़ा कम होता है normal थारबर और जो लोग obese होते हैं मोटे होते हैं जिनको कोई hurt की problem भी होती है अस्तमा भी होता है या कुछ और उनका कुछ तौर पर ज्यादा भी होता है पर एक normal range भी होती है तो पहले इसको normal range पर सबको चेक किया था और skin conductivity मतलब पसीने से है आपकी conductivity बढ़ जाएगी जब आपको जूट बोलोगे आपको कुछ परिशान होगी तो पसीना आने लगता है तो पसीना क्या है कि water का काम करता है तो conductivity जो जिसको हम galvanic skin reflex कहते है जी एसा वो हमारा बढ़ जाता है समस्ता हो कि आपकी समझ में यहां पर आ रहा होगा तो इसके बाद में क्या है कि यह computerized recording system होता है मैं यहां पर ज् देखाना चाहूंगा आप इसको pause करके बाद में पढ़ सकते हैं ठीक है यह वो चीज़े जो मैं अक्सर students को पढ़ाता हूँ अपने को तो हम यहां पे देखे मैं आपको पताता हूँ इसको हम stimulation test भी कहते हैं ठीक है क्यों कहते हैं क्योंकि यह आपको किसी भी चीज के लिए stimulate करता है जब आपके psychophysiological changes के लिए आपको stimulate करता है इसलिए हम इसको stimulation test भी कहते हैं ठीक है तो यह एक ऐसा examination है जिसमें के एक pre-test phase होता है pre-test phase में क्या करते हैं अगर आप अभी मुझसे बोलेंगे कि आपका polygraph test होना है ठीक है आप मुझसे बोलते हैं आपका polygraph test होना है मै ले मैंनू मैं बहुत ही ना समझू मैं नहीं जानता हूँ ठीक है न जैसे कि इस case में अगर हम नीरज को लें या केशव को लें तो उसको नहीं पता है कि यह क्या होता है तो वो घबरा जाएगा और वो घबरा नहीं कि वैसे changes आएंगे polygraph machine में तो वो misinterpreted हो सकते हैं उनको गलत देखा जा सकता है इसलिए pre-test phase होता है तो pre-test phase में क्या है कि बंदे को normal पहले सब कुछ समझाया जाता है कि क्या technique है क्या होगा क्या चीज नहीं होगी इसमें कोई आपको current नहीं लगेगा बस आपको एक blood pressure का cup पहना जाएगा आपकी chest पर respiration rate का यह पहना जाएगा और आपको कोई भी हानी नहीं होगी फिर आप उनसे कुछ question पूछे जाते हैं उनका check किया जाता है कि normal question तुमारा नाम क्या है कहां के रहने वाले हो यह सब चीज जिससे के control बन जाए कि इस चीज पर उसकी beats वगरा नहीं बढ़ रही है उसके बाद सीधे leading questions पूछे जाते हैं जैसे हम security control question test भी कहते हैं यह check करने के लिए होता है जो बहुत ही relevant होते है case से जैसे कि example मैंने लिया है यहाँ पर did you shoot your wife क्या तुमने अपनी पतनी को गोली मारी तो ऐसा कोई question होगा तो इंसान की hurt बीच और यह सब बढ़ जाएगा तो हम यह देख लेंगे कि हमारी machine सही तर इसमें blood pressure का होगा एक ग्राफ इसमें जो skin conductivity का होगा एक ग्राफ देख इसकिन कंड़क्टिविटी के यह यह यहाँ पर लगे हुए और यहाँ पर आपका respiration rate के लिए लगा हुआ है फिर यहां blood pressure के लिए लगा हुआ है इस तरह से किसी-किसी brain mapping में क्या होता है brain mapping एक है उस इस तरीके से यह test होता है अब आपके दिमाग में question आएगा अब मैं आपसे question पूछता हूँ यहाँ पर अगर मान लिए कोई इनसान बहुत meditate करता है अपने आपको काम रखना जानता है कि किसी भी परिस्तेती में अपने आपको काम कैसे रखा जाता है तो यह इस test की यहाँ कैसे change हो रहे हैं और उन variations को लोग पढ़ लेते हैं यह होता है lie detection test में पॉलिगरफ टेस्ट में court में admissible नहीं है as a conclusive evidence इसके basis पर कोई भी conclusion नहीं निकाला जा सकता है क्यों निकाला जा सकता है जैसा कि मैंने आपको बता है कि कोई भी इनसान जो अपने आपको काम रखना जानता हो जो अपने आपको काम को हिंदी में क्या कहते हैं जो अपने आपको शांत रखना जानता हो और वो इसको cheat कर सकता है easily तो उसमें differences उसके polygraph में नहीं पता चलेगा इसलिए यह technique थोड़ी इसी conclusive नहीं है court में पर होता क्या है कि बाकी evidences अगर मिल चुके हैं अब जैसे कि हम इस case में देखें किसी के खिलाफ हमें chat में नाम नहीं ले रहा हूं किसी के खिलाफ हमें chat messages मिल चुके हैं यह साफ तोर पर दिखाए दे रहा तो यह हमारे पास evidence है electronic evidence है अब हम उस विक्त से leading questions पूछेंगे अगर वो जूट बोलता है तो हमारे यहां पर जो है clear दिखाई दे जाएगा कि इस बंदे ने जूट बोला है यह graph में और यह कई बार repeatedly किया जाएगा तो यह है हमारा polygraph test इसके बाद आता है narco analysis या truth serum जिसे हम कहते हैं narco test भी कहते हैं यह क्या है कि close to unconsciousness इंसान को कहां ले जाता है बिलकुल unconsciousness के पास unconscious नहीं है अगर इंसान unconscious हो जाएगा तो बेवोश हो जाएगा वो कुछ बता ही नहीं पाएगा पर यहां पर हम क्या कर रहे हैं close to unconsciousness जैसे नींद की अवस्ता से पहले वाली अवस्ता बिलकुल नींद की stage से पहले वाली stage पर बंदा आ जाता है, ठीक है? He or she is mentally incapable of resisting to cautioning. वो cautioning जो होती है, उसको resist नहीं कर पाता है, answers को manipulate नहीं कर पाता है, क्योंकि वो ऐसी अवस्था में होता है, कि जहां पे वो ना तो conscious होता है, ना ही unconscious होता है, close to unconscious होता है, तो ऐसी अवस्था में वो इनको capable, जो manipulation नहीं कर सकता है, और वो इसके भी capable नहीं रहता कि उसको अपना guilt अपना अपराच छुपाना है, क्या नहीं बोलना है, क्या बोलना है, क्योंकि वो उसका जो brain होता है, उस समय सिर्फ command दे रहा होता है, उसकी जीप को, उसकी जवान को, कि क्या बस बोलना है answer manipulation का जो शक्ती होती है वो ख़तम हो जाती है तो ये light reduction test से काफी अच्छा है पर इसकी भी limitations है वो मैं आपको थोड़े देर में भी बताता हूँ आगे बढ़ते हैं ठीक है person बहुत ही talkative हो जाता है क्योंकि कोई भी inhibition नहीं रहता कोई रोक थाम तो है नहीं अब वो बोलता चला जाएगा जो बात नहीं भी बोलने की है वो भी बोलता चला जाएगा तो test काफी अच्छा है ठीक है और इसमें हम cns depressant use करते हैं जो हमारे center nervous system को depress करती हैं दवाईयां वो use करते हैं और एक particular amount में करते हैं उस amount से ज्यादा बिलकुल नहीं कर सकते जितना की law में define है और हमारे heart rate को भी slow कर देते हैं ठीक है ना इस तरीके से काम करते हैं तो हमने यह देखा अजमिल कसाप का case भी देखा हमने आरुशी तलवार के case में भी इसको देखा जो तलवार दंपत्ती माता प्यदाते हारुशी के उनके उपर यह use किया गया था और आशाराम बापु वाला भी case था उनके उपर भी use किया गया था तो बहुत सारी techniques हैं और इसको हम जाए तर यूज करते हैं फिर से collaborative evidence की तरह conclusive यह भी नहीं है और क्यों नह जो है थोड़े सी sleep में या semi conscious state में आ जाता है जिसको हम एक chemical injection के दवारत दिया जाते हैं और क्या दवाईया हैं ठीक है यह सारी चीज़ें हैं जो सारी दवाईयां usually use होती हैं आप देख लीजें इंडिया में जाए तर हम हाईयोसी यूज करते हैं या sodium pentotal ये यूज करते है ठीक है phenobarbitals इंडिया में इतने अभी प्रचलित नहीं है allowed नहीं है क्योंकि यह बहुत ही harmful भी होते हैं इसलिए इनको हम use नहीं करते हैं जाधतर ठीक है तो यह एक दवाई है जो इंडिया में बहुत यूज होती है about laboratory की और amethyl sodium भी यूज होती है कितने amount में यूज होती है यह मैं आपको बताएदा हूँ 0.5 mg ठीक है और इस तरीके से इसका एक solution बनाया जाता है पूरा इसमें आप देखेंगे इसमें morphine sulfate भी है यह वही morphine है जो drug की तरह भी use की जाती है अब यहाँ पर limitation आ जाती है कोई भी ऐसा बंदा कोई भी ऐसा व्यक्ति जो पहले से ही drug use क करता रहा हो high dose में या regularly उस पर यह चीज ज्यादा काम नहीं करेगी क्योंकि वह फिर भी उसे state में नहीं पहुचेगा जिस state में doctors या medical examiner और investigators interrogators चाते हैं कि उसको पहुचाया जाए तो यह इसकी main limitation है इसका 96-97% है बहुत अच्छा success rate है ठीक है और आप देखेंगे कि एक ही तरह से यूज नहीं होता है अगर किसी नहीं भी किया है तो innocent people को भी प्रूब करने के लिए यूज होता है और किसी का guilt है तो guilt प्रूब करने के लिए भी इसको use किया जाता है सुचता हूं आपको यह जानकारी मैं देखें बहुत थोड़ी जानकारी आपको दी है बहुत छोटे बहुत कम समय में दी है मैं नहीं चाहता कि बहुत लोगों को मैं alert करूं बहुत साई जानकारी यहां पर नहीं दिये हालना कि वो पढ़ सोचनों जानकर आपको अच्छी लगी होगी